विश्रुकप से पहले 5 भविश्यवानी जो सच हो सकती है नमबर 1 को कोई नहीं चाहेगा नवश्कार दोस्तों आप सभी का हरद एक स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों इंग्लैन में होने वाले ICC विश्रुकप 2019 का आगाज बहुत ही जल्द होने वाला है विश्रुकप का आयोजन 30 मई से 14 जुलाई तक होगा इस विश्रुकप से पहले कई भविश्यवानी की है आज हम आपको 5 ऐसी भविश्यवानी यों के बारे में बताएंगे जो इस विश्रुकप में सही साबित हो सकती है विशुकप की पांच भविश्यवानी जो सच सावित हो सकती हैं तो चलिए दोस्तों जानते हैं उन पांच भविश्यवानीों के बारे में इस विशुकप में शिरलंका की टीम को कमजोर माना जा रहा है और जिसके कप्तान को बहुत ही कम मैचो का अनुबव है शिर्लंका की टीम में अनुभवी खिलाडियों की कमी के कारण ये माना जा रहा है कि शिर्लंका बहुत ही ज़ल्द विशुकप से बाहर हो सकती है नमबर चार उलट फेर कर सकती है वेस्ट इंडीज की टीम 1975 और 1988 की शुरुवाती दो विशुकप जीतने वाली वेस्ट इंडीज की टीम इस विशुकप में कमजोर नजर आ रही है वेस्ट इंडीज के पास क्रिस गेल, आंद्रे रर्सल, सिमरॉन हेटमेर जैसे खतरनाक बल्लेवाज है जो किसी भी टीम के खिलाफ उलट फेर कर सकते हैं वेस्ट इंडीज को ड्वेन, ब्रावो और केरण पॉलार्ट जैसे खिलाडियों की कमी जरूर खलेगी नमबर तीन पाकिस्तान जा सकती है सेमी फाइनल में इस विश्रुकब में भारत, इंग्लैंड और उस्टिलिया को प्रबल दावेदार माना जा रहा है इन तीनों टीमों के लावा पाकिस्तान को भी मजबूत टीम माना जा रहा है और ये टीम सेमी फाइनल में जा सकती है पाकिस्तान की टीम कुछ समय से बहुत ही शांदार प्रदेशन कर रही है और इस टीम ने 2017 में इंग्लैंड में ही चैंपियन स्टॉफी जीती थी नमबर दो वर्नर और सुमित के आने से मजबूत होगी ऑस्टिलिया गेंसे छेट सार के मामले में डेविड वर्नर और स्टीफ समित ने इसी साल आईपियल में वापसी की वापसी के करने के बाद डेविड वर्नर ने बहुत ही शांदार प्रदेशन किया और आईपियल में सबसे जादा रन बनाए हाला कि स्मित का प्रदर्शन IPL में अच्छा नहीं रहा इस विश्वकप में डेविड बॉर्नर और स्टीव स्मित के आने के बाद ये टीम और भी मजबूत हो जाएगी इस विश्वकप के बाद धोनी ले सकते हैं सन्यास भारत को 2011 का विश्वकप जिताने वाले कप्तान MS धोनी को शायद ये आखरे विश्वकप हो सकता है धोनी की उम्र को देखते हुए ये कहा जा रहा है कि धोनी इस विश्वकप के बाद सन्यास ले लेंगे दोस्तों इनमें से कौन सी भविश्यवानी सही हो सकती है आप हमें कमेंट करके जरूर बताएं और हमारे इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिए और आगे भी ऐसी खबरे देखने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि हम हर रोज ऐसी रहते हैं धन्यवाद